दोस्तों, आज हम बनाएंगे पकौड़े की कढ़ी और कढ़ी बनाने में कई लोगों को बहुत प्रॉब्लम आती है, तो आज हम डिटेल में आपको बताएंगे कि कढ़ी हम किस तरीके से बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम कुछ नया सीखते हैं। तो सबसे पहले हम पकौड़े के लिए घोल बना लेते हैं। तो आधा कप बेसन लिया है, एक चौथाई चम्मच हम नमक डालेंगे, एक चम्मच के करीब तेल डालेंगे। पानी डालेंगे तो पानी हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे, एक साथ नहीं डालेंगे। चम्मच से इन सभी चीज़ों को मिला लेते हैं। थोड़ा सा पानी और डालेंगे। तो आप देख सकते हैं कि हमारा घोल बनके तैयार है। तो इसी तरह से हमें घोल बनाना है। देखिए आप, ये कितना स्मूथ बनकर तैयार हुआ है। एक मिनट हम चम्मच से इसे इस तरह से फेंट लेंगे। 10 से 15 मिनट के लिए इसे साइड में रख देते हैं। एक लीटर छाछ लिया है, यानी मठा लिया है। आज हम इसी की कढ़ी बनाएंगे। अगर आपके पास मठा नहीं है तो आप दही की भी कढ़ी बना सकते हो। यहाँ हमने आधा कप से आधा बेसन लिया है, आप देख सकते हैं। तो हमें इतना ही बेसन लेना है। मठा में हम बेसन डाल देते हैं। विस्क या चम्मच से दोनों चीज़ों को अच्छे से मिला लेते हैं। दोनों चीज़ों को बहुत अच्छे से मिला लिया है और इसमें एक भी लम्स भी नहीं है। एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में तेल डालेंगे। तेल गरम हो गया है तो आधा चम्मच जीरा डालेंगे, आधा चम्मच मेथी डालेंगे। इससे कढ़ी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और दो कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे और बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। प्याज को भून लेते हैं। प्याज भुन गया है तो जो हमने घोल बनाया था तो वो डालेंगे। चम्मच से बराबर इसे चलाना है जब तक इसमें उबाल ना आने लगे। एक चम्मच नमक डालेंगे तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। इसे चम्मच से मिला लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इसमें कितना अच्छा कलर आया है। और देखिए आप, कढ़ी में उबाल आने लगा है। मैं आपको यहाँ एक बात बताना चाहूँगी, कढ़ी में उबाल आने के बाद हमें पता चल जाता है कढ़ी गाढ़ी है या पतली है। तो अभी ये बिल्कुल परफेक्ट है, क्योंकि उबाल आने के बाद हम कढ़ी को 20 से 25 मिनट पकाते हैं। तो ये जैसे जैसे ये पकेगी और गाढ़ी होती चली जाएगी और बिल्कुल ये परफेक्ट बनके तैयार हो जाएगी। कभी-कभी क्या होता है, कढ़ी हमारी गाढ़ी हो जाती है। अगर इससे ज़्यादा आपकी कढ़ी गाढ़ी है तो आपको क्या करना है, एक कप मठा लीजिए और एक कप पानी लीजिए और दोनों चीज़ों को कढ़ी में डाल दें। जो कढ़ी का गाढ़ापन है वो कम हो जाएगा। अगर आपकी कढ़ी धोखे से पतली हो गई तो आपको क्या करना है, एक चम्मच बेसन लें। बेसन में आप पानी भी डाल सकते हैं, मठा भी डाल सकते हैं और उसका पतला सा घोल बना लें और कढ़ी में डाल दें तो आपकी कढ़ी बिल्कुल पतली नहीं रहेगी। जब तक कढ़ी पक रही है तो हम पकौड़े निकाल लेते हैं। तो एक कढ़ाई में हमने थोड़ा सा तेल लिया है और आप देख सकते हैं कि बैटर कितना स्मूथ है। अब हम इसके पकौड़े तोड़ लेते हैं। तो तेल अच्छा गर्म हो गया है तो आप चम्मच से भी पकौड़े तोड़ सकते हैं। मैं हाथ से इस तरह से तोड़ रही हूँ। अब हम इसे सेंक लेते हैं। गैस की फ्लेम मीडियम ही रखेंगे। पकौड़े सिक गए हैं तो इन्हें निकाल लेते हैं। जो बचा हुआ बैटर है उसके भी पकौड़े तोड़ लेते हैं। 20 से 25 मिनट हो गए हैं और कढ़ी पक गई है। आप देख सकते हैं पहले से काफ़ी कम भी हो गई है। अब हम इसमें डालेंगे पकौड़े और दो मिनट के लिए और कढ़ी को हम पका लेते हैं। एक तड़का पैन लेंगे और इसमें तेल डालेंगे। तेल को गरम कर लेते हैं। सरसों और जीरा डालेंगे, इसे हल्का भून लेंगे। लहसुन और कड़ी पत्ता डालेंगे, इसे भी भून लेते हैं। दो खड़ी लाल मिर्च डालेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। तो तड़का बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे कढ़ी में डाल देते हैं। बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे तो कढ़ी बनके तैयार है। आप देख सकते हैं कि ये देखने में कितनी अच्छी लग रही है और बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हुई है। तो अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.